नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी 99% यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको sone ka dam निकालना सिखाऊंगा। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो कभी भी आप ठगे नहीं जाएंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें कुछ पैमाने होते हैं। पैमाना क्या होता है, उसमें होता है एक तोला या एक भरी, ठीक है। तो कहता है कि एक भरी सोने का दाम है पचास हज़ार रुपये या बावन हज़ार रुपये, ठीक है। तो देखिए एक तोला में या एक भरी में कितना ग्राम होता है, तो एक भरी में होता है दस ग्राम सोना, ठीक है। तो यानी कि दस ग्राम सोने का दाम वो आपसे बताएगा, तो ठीक है। अगर मान लीजिए आप तीन ग्राम और चार सौ मिलीग्राम सोना लेते हैं तो उसका कितना रुपया होगा, कैसे निकालेंगे, तो इसको ध्यान से समझिए। दोस्तों मान लीजिए कि एक भरी सोना का दाम है पचास हज़ार रुपये, रेट है पचास हज़ार रुपये, ठीक। और आप उससे खरीद रहे हैं तीन ग्राम चार सौ मिलीग्राम सोना, तो कितना रुपये उसको देना होगा, इसको कैसे निकालेंगे, तो ध्यान से देखिए। और एक पैमाना है कि एक ग्राम में एक हज़ार मिलीग्राम होता है, ठीक है। तो देखिए हम लोग तीन ग्राम और चार सौ मिलीग्राम का सोने का दाम कैसे निकालते हैं, ध्यान से देखिए। और जो है एक भरी यानी एक तोला का दाम है पचास हज़ार रुपये। आपसे जब आप आपको जो भी रेट मिलेगा आप उस रेट से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, दस ग्राम का दाम है यानी एक भरी सोना का दाम है पचास हज़ार रुपये, मतलब दस ग्राम, दस ग्राम में एक भरी कहते हैं दस ग्राम को, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं कि दस ग्राम का दाम कितना रुपया है, पचास हज़ार, ठीक है। दस ग्राम का दाम है पचास हज़ार, हम खरीद कितना रहे हैं, तीन ग्राम चार सौ मिलीग्राम। तो पहले हम लोग एक ग्राम का निकाल लेते हैं, एक ग्राम का कितना होगा, तो यहाँ पर लिखेंगे एक ग्राम सोने का दाम। तो एक ग्राम का निकालने के लिए हम लोग इस पचास हज़ार में दस ग्राम से भाग दे देंगे, ठीक है। तो पचास हज़ार बट्टा यहाँ पर लिख देंगे दस, ठीक है, दस ग्राम है, यहाँ पर लिख देंगे दस, ठीक है। तो एक ग्राम का पता चल जाएगा, इसको काट देते हैं, देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ पर कितना बचेगा, पाँच पर तीन जीरो, एक दो तीन, इसका मतलब पाँच हज़ार रुपया, ठीक है। एक ग्राम सोने का दाम कितना रुपया है आपका, पाँच हज़ार रुपये। हम खरीद रहे हैं तीन ग्राम, तो यहाँ पर लिख लेंगे तीन ग्राम सोने का दाम। तो पाँच हज़ार में क्या करेंगे, तीन से गुणा करा लेंगे, पाँच हज़ार गुणते तीन तो कितना आएगा, तीन पचे पंद्रह, ठीक है, पंद्रह और तीन ठो जीरो, एक दो तीन, पंद्रह हज़ार रुपये आ जाएगा, ठीक है। तीन ग्राम सोने का दाम हो जाएगा पंद्रह हज़ार रुपये। लेकिन आप अभी चार सौ मिलीग्राम भी खरीद रहे हैं और एक ग्राम में होता है एक हज़ार मिलीग्राम, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे रखेंगे, पैमाने पर ध्यान से देखिए। इसको लिखेंगे हम लोग कि एक हज़ार मिली, एक हज़ार मिलीग्राम, ठीक है, ये इस तरह लिख दे रहा हूँ मैं, यम जी मिलीग्राम का दाम कितना रुपये है, एक ग्राम में कितना होता है, एक हज़ार मिलीग्राम। तो वही चीज़ यहाँ लिख देंगे, एक हज़ार मिलीग्राम बराबर कितना रुपया, पाँच हज़ार रुपये। तो यहाँ पर लिख देंगे पाँच हज़ार।
ठीक है, पाँच हज़ार रुपये। हमको निकालना है चार सौ मिलीग्राम का, तो सबसे पहले हम लोग एक मिलीग्राम का निकालेंगे। एक मिलीग्राम का निकालने के लिए पाँच हज़ार में एक हज़ार से भाग दे देंगे, पाँच हज़ार में एक हज़ार से भाग दे देंगे, ठीक है। देखिए तीन तीन जीरो से तीन जीरो यहाँ पर कट जाएगा, कितना आएगा, पाँच रुपये। एक ग्राम का यानी एक मिलीग्राम का दाम आ जाएगा आपका पाँच रुपया। तो हमको निकालना है चार सौ मिलीग्राम, ठीक है, चार सौ मिलीग्राम sone ka dam. तो क्या करेंगे, चार सौ गुणते पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो आपका हो जाएगा पाँच चौको बीस और दो ठो जीरो, एक दो, कितना आ गया, दो हज़ार रुपया, ठीक है। तो देखिए एक क्या होगा, चार सौ मिलीग्राम सोने का दाम दो हज़ार रुपया और तीन ग्राम, और यहाँ पर हम लोग निकाले हैं तीन ग्राम सोने का दाम पंद्रह हज़ार रुपये। तो इसको हम लोग जोड़ लेंगे पंद्रह हज़ार और इसमें दो हज़ार, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, पंद्रह दो कितना होगा, यहाँ पर जीरो होगा, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जीरो, पाँच दो सात और यहाँ पर एक, कितना आएगा, सत्रह हज़ार रुपये, ठीक है। तो आपका हो जाएगा तीन ग्राम चार सौ मिलीग्राम सोने का दाम सत्रह हज़ार रुपये। और दोस्तों वो आप पर क्या करता है, मजदूरी भी जोड़ता है, ठीक है। तो मजदूरी चार्ज वो चाहे तो अपना तीन सौ जोड़े या चार सौ जोड़े, तो जो भी जोड़ेगा तो उसमें बस उसका मजदूरी आप जोड़ देंगे, ठीक है। तो हो जाएगा जैसे सत्रह हज़ार में अगर वो अपना चार सौ मजदूरी जोड़ता है तो चार सौ इसमें हम लोग जोड़ देंगे, तो हो जाएगा कितना, सत्रह हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है, सॉरी चार सौ, सत्रह हज़ार चार सौ। तो दोस्तों इस तरह आप सोने का दाम निकालेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।